पर हमारी पार्टी के अध्यर्श मान्यामिश्षा जी के नेत्रत में केंद्र की सरकाल ने बहुत सवलता पूर्वग देश के सदुरुवर्थी शेत्रों के विकास का कारे किया है और आज भारती जंता पार्टी का विस्तार भी देश के हर भाग में होने लगा है उत्तरपुर्वी राज्यों में भी अरुनाचल में, मणीपुर में, तिर्पुरा में और आसाम में भारती जंता पार्टी की सरकार है मेगाले में, नागालेंड में, भारती जन्ता पार्टी, सायोगी दलों के साथ सरकार में है और पिछले एक कारेकाल में उत्तरपूर्वी राज्यों के विकास का अभूतपूर कारे प्रधानमंदुशी नरेंद्र मोदीजी के नेतरित में हुआ है विका दिनों जो पूरा सत्र निकला है उस सत्र में चाए बालकों के खिलाफ लेंगिक अपरात के लिए कानून पास करना हुँ चाए महिलाओं की सामाजिक कुरूतिया निप्ताने के लिए त्रिपल तलाग जैसा कानून पास करना हुँ चाहे देश के infrastructure के लिए insolvency code में परिवर्तन का विशय हो, नया unregulated fund के लिए का विशय हो, चाहे देश में स्वास्ते विश्यों को सुधाने के लिए medical commission जैसा बिल हो, सरकार ने भहुत दूर द्रश्टी पूर्ण अपने कारे के माध्यम से देश के लोगों को विवस्ता दी है, जिस विवस्ता के द्वारा वो विकास कर सकी है, और उसी क्रम में संसद में भारत में भारत की एकता और अखंता को आगे बढ़ाते हैं, जम्भू कश्मीर के लोग प्रधान मंत्री जी और हमारे ग्रह मंत्री श्री अमीत शाजी भी बधाई के पात्र हैं, एक ऐसे आवसर पर जब कॉंग्रेस पार्टी अपने आप में ब्रहम की स्थथी में थी, अंरने की स्थती में थी, देश के विकास के योगदान में हमको एक प्रकार का संशे जो लेकिन एक नए भारत के निर्मान के संकल्प के लिए श्रीक अलीता जी ने जिस प्रकार से प्रधानमंदीर नरिंद्र मोदी जी के नेतरतों में भारती जनता पार्टी को कि सदस्यता को सुईकार किया है हम उनका स्वागत करते हैं और एक लंबे सांसत के रूप में जिनको चार बार सांसत का रूप का नुबाव है विधायक का नुबाव है संगठन का कॉंग्रेस का नुबाव है लेकिन आज उनको भी है लगने लगाए कि एक नए भारत के संकल्प के लिए और देश को आगे बढ़ाने के लिए प्रधार सिता से त्याक पत्र देखें एक बहुत ही सकारात्मक भावना के साथ परिवार्टी में शामिल हूए हैं पूरे भारतीजंता परिवार के और से मैं उनका स्वागत करता हूं मैं आशा करता हूं उनका ये जो विधाई कारे का जो अनुभव रहा है लंबे समय तक वो एक सदन के सदस्य रहे हैं उन सारे अनुभों का एक रचनात्मक योगदान भारती जंता पार्टी को मिलेगा उत्तर पूरवी राज्यों में भारती जंता पार्टी के संगटनात्मक रूप में भी वो एक हमारी इस देश के निर्मान की देश को आगे बढ़ाने की यात्रा के सह भागी बनेंगे उन्हें मैं उनका स्वागत करता हूँ हमारी पार्टी के वरिष्ट नेता खिरी प्रीश गोल जी से भी मैं आगरे करूँगा वो भी इस समय में दोश्टप करें उसके बाद बहुनेश्वर कलीता जी का भारतिय जंता पार्टी में और जैसा मेरे मित्र, मेरे भाहिश्री पुपेंद यादव जी ने कहा वास्तव में एक बेदाग चरित्र राजदीतिक जीवन में लंबे अर्से तक मानिया कलीटा जी ने समाच सेवा, देश सेवा में अपना योगदान दिया, आसाम पुरे उत्तर पूर्वर और फिर देश के राश्ट्रिय राजदीती में जिस पकार से उनका लगातार अनुभाव रहा, योगदान रहा देश के प्रदी जिस पकार से वो समर्पित रहे, अलग-अलग शेत्रों में इन्होंने बहुत अच्छा काम किया, राजनीतिक शेत्र में, समाजिक शेत्र में, आसाम में उनका काफी बड़ा प्रभावी काम रहा है, और मैं तो 2010 से पर्लिमेंट में आया हूँ, तब से मैं देख रहा हूँ, इकनल सरल सुभाव, बहुत ही हस्मुक तरीके से अपना काम काज करना, पहले सतारूत बाटी थी, फिर विपक्ष में, दोलों में, उनके सुभाव में मैंने क कभी कोई परिवर्तन नहीं देखा, उनके व्यवार में कभी कोई परिवर्तन नहीं देखा, और वास्तों में भारतिय जनता पार्टी अपने आपको स्वभाग्य शाली महसूस करती है, कि इतने अच्छे व्यक्ति आज हमारे साथ चुड़े हैं, और एक स्वेतान्तिक मु एक सिधान्तिक मुद्देपे के भारत की एकता और अखंड़ता के लिए जब बहुत बड़ा फैसला संस्त करने जा रही थी, तब एक चीफ विप होने के बावजूद, उनको लगा कि ये विशाय पे सरकार सही कदम उठा रही है, कश्मीर में जिस पकार से, जमु कश्मीर में वर्षों वर्षों तक अन्याय रहा, जिस पकार से भष्टा चारी रहा, जिस पकार से विकास नहीं पहुचा, उसके पती अपनी समवेदना भी दिखाते हुए, और भारत की राष्ट्रे एकता और अखंड़ता के पती, अपना संकल्प दिखाते हुए, उन्होंने कॉ को छोड़ के अपनी सदसेता भी छोड़ी, मैं समझता हुआ अपने आप में बहुत बड़ी बात है, हमसे बाद में जब चर्चा हुई तो हमने उनको रिक्वेस्ट किया, उनको अमंतरन दिया कि वो भारतिय चंता पार्टी से चुड़ें, और आगे भी रादनीती में आज हम सब पार्टी में स्वागत करते हैं, और मुझे पूरा विश्वास है, इनके अनुभव से और इनके योगदान से, भारतिय चंता पार्टी में और हमें मार्क दर्शन भी मिलेगा, और आगे के कारकाल में, इनके स्वयोग से, उत्तरपूर्व में, आसाम में और रा आप ले पाएंगे आपका बहुत-बहुत स्वागत है कलिटा जी धन्यवाद आरणिया यादव जी प्यूज गोहल जी बालोनी जी और मेडिया के साथियों और मित्रों आज मुझे बड़े खुशी महसुस हो रही है आपके विश्मे आतर एक देश में एक परिष्ठिटी हो गई थी और अभी भी है कि देश को कैसे मजबूत बनाना है नेशनलिजम को कैसे मजबूत बनाना है परानमंत्री नरिंड मोडी जी के नतित्तों में अमित्षा जी के नतित्तों में आज ये देश मुझबूती की तरफ बर रहा है मुझबूती सिर्फ काम में इरादों में और चिद्धन्तों में ये तीनों सी जरूरी है जहां मुझबूती साहिए और ये तीनों में पिछले समय में हम देख रहा हैं कि जो भारत की जो इंटिक्रेशन है साहे हो जम्म कस्पीर हो साहे उत्रपूर्वी राज्यो हो या दक्षिन के राज्यो हो हर जगे आज नेशनलिजम मुझबूती की तरफ उबर रही है मुझबूती की तरफ जा रही है जब 13370 की बात आई और 13370 की बिरोड में हम थे और हमारे मेरे पूर्वपार्थी कॉंग्रेस में भी मैंने ये बात कई नेताव से और कई साथियों से मैंने किया लेकिन कोई खास निरने ही नहीं आ रहा था एक तरह की ऐसी स्थिटी थी कि कोई इस पर डाइरेक्शन निरने कुछ भी नहीं आ रहा था और जब मैंने देखा कि इस हलत में देश को मजबुटी के और ले जाना है इंटिक्रेशन की तरफ ले जाना है तो हर पार्टी को मजबुटी दिखानी है राष्ट्र हिट में और राष्ट्र एक्ता के लिए और मैंने देखा कि जब मेरे पार्टी में कोई उस समय कोई निरना ही नहीं था तो मैं और बाद में जब ये थारा तिन सा सत्तर का समर्थन की तरफ बर रहा था कॉंगरेस की जो राई है तो मैं इसका विरोट किया और क्यूंकि मैं सदन में मैं उस समय कॉंगरेस में था तो मैं सदन में इसका विरोट नहीं कर पा रहा था तो मैं सदन से ही इस्तफा दे दिया और इधारा तिन से सत्तर का मैंने समर्थन किया और पढ़ान मंत्री शिजित नरेंडर मोडी और ग्रेह मंत्री अमित्षाजी के नेक्टित में जो मजबुती और मजबुत कदम उठाया है उसको स्विकार करके उसको समर्थन करके मैं कॉंग्रेस से इस्तफादिया और आज मैं भारते दंतपार्थे में समिल हो रहा हूँ मुझे खुशी है और मुझे confidence है कि आगे साहे उत्तरपुर्वी राज्यों हो जहां आज ज़्यादा से ज़्यादा integration की ज़रूरत है जहां development की ज़रूरत है जहां हमारे जितने आदिबशी शिडूल्टार शिडूल्ट्राइट आज पहारी रज्यों की जो समश्या है उस समश्यों का आज सबादन्ट की तरफ जा रहे हैं और खास करके जो एक्टिस पॉलिशी जो लिया गया है वो एक्टिप एक्टिस पॉलिशी पहले ये पेपर में थे आज ये बास्तब में हो रहा है और बास्तब में ये उबर का आ रहा है और ये हमारे प्रान के लोग उत्रपुर्गी राज्जों के लोगों के लिए खुशी का समय है और ये कदम जो जम्मु कास्विर में लिया है इस कदम बहुत महत्तपुर्णा कदम है और मुझे पूरा पूरा कॉन्फिडेंस है कि ये आगे जो मुक अच्किर के लोगों का भी हला ही होगा, अच्छा होगा, डेवलप्मेंट होगा, इंटिग्रिटी बरेगी और हमरे देश एक देश, एक देश की तरफ और एक देश हो सकेगा. मेरा हिंदी इतना अच्छा नहीं है, फिर भी मैं कोशिस किया है कि हिंदी में बोलने के लिए, तो मैं आखिर में पुना, आप सब को धन्यवाद करते हूं, मैं यही सवाप्त करता हूं, धन्यवाद. कि अधन année मात्रो केटामान मुवृत्राग अगो ते भूबने स्रा कोलिटाए, ज्युक्त के देश, जुगदाना कोरें। में दोगधने का दो फिर्टांक ऑलने पाला इंक बरुप्गी गुट्रस दोरे फिर्पाँ टूरेकी अगुट्यों पाली, में आकश्मिर दोवा सुपनिश्णा पालो थ्यां सर नवारा इलो नवी, जोरा इलो बरुबरु dua कुण्श्णा पाली सोहा जना हुट्वान hellah नतुन दिलित विजेपी राष्ट्यो काजलेत बात्र केटाबान मुहुट्टर आगोते एडरे भुवनेस्टर को लिताए कॉंग्रेस त्याक कोरी भारतियो जनतापार्टी जुगदान कोरी से निजर भाखनों त्यां उल्लेक कोरे जे राष्ट्यो बादर पोते त्यां हमार्थना से जम्मु कास्मीर स्थी बिखाय टुकले कॉंग्रेसर जी स्थीदी आशले तार त्यां बिरुधिता कोरी सिले अरो हे कोथा दलोग जनुवार पिशात दलेकुनु विवस्थालवान आसेला और हे बाभी अबहेखत नरेंट्रमुदीर नेत्रित्तत एक नतुन भारत गहार दिखे त्यां विजेपी जुगदान कोराबुली उल्लेक कोरीले और ये डिरिस्चत नालकर प्रतेक्ख कोरी स पिश गुएले एडरे भुवनेस्थार कोली ताक नतुन दिल्लीर विजेपी कार्ट जालोयत अदर्नी जनाए मात्रो केटमान मुहुट्टोर आगो तेट्यां भारतियो जनातापादे जुगदान कोरीले और पुनार पार कॉंग्रेस दोलार भुबहे मुख़माखाद ए खे गुड़ा के भुवनेस्थार कोली ताए एतिया कॉंग्रेस एडरी बिजेपी जुगदान कोरीले